दोस्तों आज के इस video में हम बात करेंगे SBI Fellowship के बारे में। ये SBI Fellowship जो चलाई जाती है ये काफ़ी बेहतरीन स्कीम है। ये स्कीम जो है भारत सरकार और भारतीय स्टेट बैंक दोनों मिलकर चलाती है। इस स्कीम के तहत जो भी लोग सेलेक्टेड किए जाते हैं उनको 15,000 रुपये प्रति मंथ आपको दिए जाते हैं। साथ ही आपका जैसे ही एक साल पूरा होता है तो बोनस के तौर पर आपको 50,000 रुपये एक्स्ट्रा मिलते हैं। उसके अलावा आपको एक सर्टिफिकेट भी दिया जाता है। अब समझते हैं कि ये जो SBI Fellowship है ये क्या है। साथ ही ये भी समझेंगे कि इस फेलोशिप में अगर आप सेलेक्टेड किए जाते हैं तो किन प्रकार के काम आपको करने पड़ते हैं, साथ ही आपकी क्या-क्या इसमें बेनिफिट मिलेगी, कितने पैसे मिलेगी, रहने का क्या इसमें प्रतिबंध किया जाता है। ऐसे बहुत सारे जो आपके मन में डाउट चल रहे होंगे वो सभी डाउट को क्लियर करते हुए इसमें कैसे आपको आवेदन करना है जिसकी भी जानकारी हम इस video में कवर करेंगे। आपसे प्यारा सा रिक्वेस्ट है, video को अभी तक लाइक नहीं किया तो एक लाइक ज़रूर करें। साथ ही अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें ताकि जो भी अपडेट होता है आपको डिटेल में समझाने की कोशिश किया जाता है। हर एक छोटी बड़ी अपडेट आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी प्राप्त कर सकते हैं जिसका लिंक हमने video डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जाकर आप वहां भी ज्वाइन हो सकते हैं। सबसे पहले हम समझते हैं ये जो SBI Fellowship चलाई जाती है ये फेलोशिप क्या होता है। दोस्तों आपके जानकारी के लिए बता दें, SBI Fellowship जो है भारत सरकार और एसबीआई दोनों मिलकर चलाती है। इसका मेन उद्देश्य होता है कि जो भी ग्रामीण क्षेत्र होता है वहाँ के जो भी लोग हैं उसको जागरूक करना। जैसे यहाँ पे 13 प्रकार के जो काम है इसमें जोड़े गए हैं, जैसे अलग-अलग प्रकार के काम है, जैसे एजुकेशन के बारे में बताना है, जैसे आपको कहीं भी एक शिविर लगाना पड़ेगा और वहाँ पे जितने भी लोग ग्रामीण क्षेत्र के होंगे जुटेंगे, आपको एजुकेशन का सारा महत्व बताना होगा। इसके लिए आपको ट्रेनिंग आपको दी जाएगी कि कहाँ क्या बोलना है, क्या आपको बतानी है, ये सभी चीज़ों को बारे में आपको बताई जाएगी। वैसे ही स्वास्थ्य के बारे में बताना होगा, सोशल मीडिया के बारे में बताना होगा, पानी के महत्व के बारे में बताना होगा। तो हम कंप्यूटर के स्क्रीन पर चलेंगे तो वो सारी डिटेल समझाएंगे कि क्या-क्या इसमें जो सब्जेक्ट है जो जोड़े गए हैं जिसके बारे में आपको बतानी पड़ेगी। उसके अलावा बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम अपने स्क्रीन पर चलेंगे और सारी डिटेल बताएंगे कि इसके लिए जो पात्रता क्या रखा गया है, कौन लोग इसके लिए आवेदन करेंगे और कैसे इसमें सिलेक्शन होता है, वो सारी जानकारी समझेंगे। चलते हैं अपने स्क्रीन पर और पूरी जानकारी आपको डिटेल में समझाते हैं।
अभी आप देख पा रहे होंगे SBI youth for India fellowship के जो Website है जिस पर हम हैं, इस Website का जो स्थापना है वो कब हुई थी और इसका क्या मकसद है, ये सारी जानकारी अगर आप हिंदी में समझना चाहते हैं तो आपको आना होगा हमारे website online update S T M dot in पे और सरकारी योजना में देखेंगे SBI Fellowship. कुछ दिन बाद ये video देखेंगे तो ये आर्टिकल आपको नीचे आ जाएगा। तो यहाँ पे एक ऑप्शन सर्च का भी मिलता है, सिंपली यहाँ पे आपको सर्च करना है एस बी आई।
Fellowship आपको लिखकर आपको एक बार सर्च कर देना है। जैसे ही आप SBI Fellowship लिखकर सर्च करेंगे आपके सामने एक आर्टिकल आएगा, जिस आर्टिकल को आप ओपन करेंगे जहां पे सारी जानकारी बताई गई है कि SBI Fellowship क्या है। आपको बता दें SBI Fellowship भारत सरकार और जो एसबीआई यानी भारतीय स्टेट बैंक दोनों मिलाकर ये काम करती है। इसके तहत आपको तेरह महीने का जो ड्यूरेशन है, अभी फ़िलहाल तेरह महीने तक आपको काम करने का मौका दिया जाता है। और यहाँ पे जो काम रहता है वो कोई ख़ास काम नहीं होता, वो बिल्कुल नॉर्मल काम होता है। वो काम आपको करने होंगे। काम क्या-क्या करने होंगे उनकी भी पूरी जानकारी बताई गई कि काम आपको करना होगा। जैसे यह काम जो है ग्रामीण डेवलपमेंट के तहत होगा। आपको क्या करना, लोगों को समझाना होगा एजुकेशन के बारे में, स्वास्थ्य के बारे में, सोशल मीडिया के बारे में, पानी के बारे में, ऐसे बहुत सारी तेरह ऐसे सब्जेक्ट है जिसके बारे में आपको बतानी पड़ेगी और लोगों को जागरूक करना होगा अलग-अलग गांव में कैंप लगाकर, जिसके लिए आपको सरकार और स्टेट बैंक दोनों मिलाकर आपको पंद्रह हज़ार रुपये देगी। और अगर आपका बारह महीना कंप्लीट होता तो पचास हज़ार आपको बोनस के तौर पे भी आपको दी जाएगी। इसके तहत देखिए क्या-क्या आपको फैसिलिटी मिलेगी, इसकी सुविधा क्या-क्या मिलेगी वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पे जो आपको रहने का जो खर्च होता है यानी टोटल मिलाकर आपको पंद्रह हज़ार रुपये ये दिए जाएंगे। आपको जो है परिवहन का खर्चा भी दिए जाएंगे, उसके लिए एक हज़ार रुपये प्रति महीने दिए जाएंगे। उसके अलावे जो है आपको फेलोशिप अगर आप सफल पाए जाते हैं एक सालों में तो आपको पचास हज़ार रुपये बोनस के तौर पे भी आपको दिए जाते हैं। आपके आवास से परियोजना स्थल स्थान तक थर्ड एसी के जो किराए होते हैं वो भी आपको दिए जाएंगे। आपका जो स्वास्थ्य और व्यक्तिगत दुर्घटना पॉलिसी भी इसमें कवर की जाएगी। तो आप यहाँ पे वो जानकारी देख सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे काम का लिस्ट है, यानी आपको किन किन प्रकार के विषयों के बारे में लोगों को जागरूक करना होगा वो आप देख पाएंगे। ये बारह सब्जेक्ट है जो आपको इसके बारे में लोगों को जागरूक करना होगा। जैसे शिक्षा के बारे में आपको लोगों को बताना होगा, स्वास्थ्य के बारे में, पर्यावरण संरक्षण के बारे में, खास सुरक्षा के बारे में, ग्रामीण आजीविका के बारे में आपको बताना होगा। उसके अलावे पारंपरिक शिल्प के बारे में आपको बताना होगा। उसके बाद महिला सशक्तिकरण के बारे में बताना होगा, स्व शासन के बारे में बताना होगा, सामाजिक उद्यमिता के बारे में बताना होगा, पानी के बारे में बताना होगा, तकनीकी के बारे में बताना होगा, वैकल्पिक ऊर्जा के बारे में आपको बताना होगा। तो ये जो भी काम है इसके लिए आपको प्रशिक्षण मिलेगी, उसके अकॉर्डिंग लोगों को आपको जागरूक करना होगा। अलग-अलग आपके जो एरिया होंगे उस गांव में जाकर आपको जागरूक करने की आवश्यकता पड़ेगी। ये आपको ट्रेनिंग पीरियड जब मिलेगी, इसमें जब आप सेलेक्टेड किए जाएंगे तो वो सारी जानकारी आपको वहाँ पे बताई जाएगी। आपको SBI Fellowship में क्यों जुड़ना चाहिए वो आप यहाँ पे देख पाएंगे। इसके लिए जो मापदंड है वो क्या रखा गया वो समझिए। जैसे इसमें आवेदन करने के लिए भारतीय नागरिक हो या नेपाल भूटान के नागरिक है वो भी इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। उसके अलावा आपकी जो उम्र होगी 21 वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए और मैक्सिमम 32 वर्ष से अधिक भी नहीं होनी चाहिए। आपका जो जन्म है, ये जो डेट है, इस डेट से लेकर इस डेट के बीच बताया गया कि आपकी जो होगी तभी आप इसके लिए पात्र माने जाएंगे। उसके अलावा कार्यक्रम शुरू होने से पहले कम से कम आपका स्नातक की डिग्री पूरी कर लेनी हो तभी आप इसके लिए एलिजिबल माने जाएंगे, अन्यथा आप इस फॉर्म को नहीं भर पाएंगे। यानी आप स्नातक पास आउट है तो इस फॉर्म को आप अप्लाई कर पाएंगे। आवेदन कैसे होगा, तो आवेदन करने के लिए इनका जो Website है जिसका लिंक दिया गया है, ये Website पर जाकर आप आवेदन कर पाएंगे। आवेदन करने के यहाँ पे सारी ये स्टेप बताएगी कि प्रथम स्टेप में आपको जो है प्रारंभिक आवेदन करना होगा, उसके बाद ऑनलाइन मूल्यांकन होगा, उसके बाद व्यक्तिगत मूल्यांकन और साक्षात्कार होगा यानी आपका इंटरव्यू होगा, उसके बाद आप सेलेक्टेड किए जाते हैं। सेलेक्टेड होने के बाद आपको इसके लिए एक लेटर मिलेगा जिससे आप इसमें काम कर पाएंगे, जिसमें आप इसमें ज्वाइन कर पाएंगे। इसके लिए इंपॉर्टेंट लिंक देखेंगे तो ऑफिशियल Website का लिंक दी गई है, आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको रिडायरेक्ट करेगा इनके Website पे। और यहाँ पे देखेंगे एक ऑप्शन मिलता है एप्लीकेशन का और एक ऑप्शन मिलता है एप्लीकेशन प्रोसेस का, जिस पे आप क्लिक करेंगे तो सारी प्रोसेस आपको यहाँ पे भी बताएगी, एलिजिबिलिटी के बारे में भी बताएगी, उसके अलावा जो इनका आवेदन प्रक्रिया है उसके बारे में भी बताई गई है। तो आवेदन करने के लिए आपको यहाँ पे डायरेक्ट आपको लिंक प्रोवाइड कर दी गई है, आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको रिडायरेक्ट करेगा इनके जो Website है, जिस Website पे। यहाँ पे आप देखेंगे फिलहाल इनका जो आवेदन है 2022 के लिए लिया जा रहा था, ये आवेदन फिलहाल 2022 वाला भी बंद कर दिया गया है और बहुत जल्द 2023 के लिए आपको इस फॉर्म को फिल करवाया जाएगा। तो आप इस फॉर्म को कैसे अप्लाई करेंगे, तो अप्लाई करने के लिए अभी आपको फिलहाल इस पर रजिस्ट्रेशन कर लेना है। जैसे आप अपना नाम, मोबाइल नंबर, अपना जन्म तिथि, अपना ईमेल आईडी, अपना शहर का नाम और आप जिस राज्य से आ रहे हैं उस राज्य को यहाँ से आप चुन लेंगे। उसके अलावा आपका जो देश होगा वो देश बताएंगे, आपकी जो उच्चतम योग्यता यानी मैक्सिमम योग्यता जो होगी वो बताएंगे, किस विद्या विश्वविद्यालय से आपने पढ़ाई की है वो बताएंगे। अगर आपके पास कार्य का अनुभव है तो बताएंगे, अन्यथा जीरो सेलेक्ट करेंगे। अगर कार्य का अनुभव है तो किस कंपनी में है वो बताएंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको सबमिट कर देना है। सबमिट करते ही जैसे ही इसके लिए 2023 बैच के लिए आवेदन प्रक्रिया स्टार्ट होगी तो आपके ईमेल पे और मोबाइल नंबर पे मैसेज चला जाएगा। आप नेक्स्ट बैच यानी 2023 के लिए इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। उससे पहले आपको ये सभी जानकारी समझना ज़रूरी है। जब भी आप आवेदन करेंगे तो ये पूरी जानकारी आप समझ सकते हैं, ताकि आपको जब भी आप इसके लिए आवेदन करें तो आपको ये कन्फ्यूजन ना हो कि SBI Fellowship जो है वो क्या है और कैसे इसमें काम करना होगा, किस प्रकार के काम करना होगा, सैलरी क्या मिलेगी, योग्यता क्या होगी, वो सारी जानकारी हमने आपको बताया। जल्द ही इसके लिए आवेदन प्रक्रिया स्टार्ट होने वाली है।
तो दोस्तों हमने सारी जानकारी आपको बताया SBI Fellowship के बारे में। अभी आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। जैसे ही इसके लिए अप्लाई की प्रोसेस स्टार्ट होगी हम आपको टेलीग्राम चैनल पे सबसे पहले अपडेट कर देंगे। आप टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं और अगर आपका कमेंट आता तो मैं इस पर पार्टिकुलर डिटेल वीडियो ला दूंगा कि कैसे आप इसके लिए जब भी रजिस्ट्रेशन होगा तो कैसे आप अप्लाई कर पाएंगे। फिर भी कोई डाउट कन्फ्यूजन है तो कमेंट करेंगे, हमने सारी प्रोसेस आपको समझाने की कोशिश किया। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।